अलो नमस्कार दोस्तो वेलकम बैक मैं यूटीब चैनल लौवित रोनित दोस्तो आप सभी का हमारी यूटीब चैनल पर स्वागत हैं दोस्तो आज हम बात करेंगे एक एडवर्टाइजमेंट के बारे में जो की मद्य पर्देश हाई कोट से एडवर्टाइजमेंट निकाला जाता है और इसमें जो इंपोर्टेंट चीज है वो आपको एक रेमुनरेशन भी प्रवाइड किया जाता है वो रेमुनरेशन ऐसा रेमुनरेशन होता है जो की 20 हजार रुपय पर मंथ आपको रेमुनरेशन दिया जाएगा 20,000 पर मंथ आपको रेमुनरेशन यहां पर प् यह year 2022 और 2023 के लिए advertisement निकाला गया है जो important date है वो date मैं आपको बताना चाहूंगा इस advertisement का जो starting date of submission of application form है वो 79 2022 से मिन्स साथ तारिक से ही advertisement इसका start है form filling करने का date इसका साथ तारिक से start है जो last date है इसका form filling करने का वो है अब आप ज्यादा बिलम बना करें यह वैसे ही वीडियो लेट हमको मैं बना रहा हूं आप इसमें ज्यादा बिलम बना करें अगर आप interested candidate हो तो आप इस form को जल्दी से जल्दी fill कर दें जैसे यह form fill कर देते हैं तो in future आपको date आ जाता है जैसे ही डेट आएगा interview का इसमें कोई written examination नहीं होगा यह interview based examination होता है और interview में अगर आप सलेक्ट हो जाते हैं तो आपको मद्यपर्दिस high court में as a contractual base पे साल बर के लिए रखा जाता है और वहां पे आपको 20,000 रूपिस के remuneration के साथ आपको रखा जाता है और जो high court के judges होते हैं जो honorable justice होते हैं उनके साथ आपको काम करने का मौका मिलता है इसमें रखने का यही फायदा होता है अब मैं इस advertisement के बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ online application through the official website of high court आप मद्देपर्दे आप जो online application है वो fill कर सकते हैं आप मद्देपर्देश high court के official website पर देखें यहां पर website का नाम भी दिया है जो मैं आपको दिखा देना चाहता हूं www.mphc.gov.in पर ही आप जा करके इस form को fill कर सकते हैं और इस form को fill करने में बहुत जादे दिक्कत नहीं आएगी अगर कोई भी दिक्कत आती है तो आप हमसे call क करके बात कर सकते हैं इसमें contact number दिया है अब terms and nature of engagement के बारे में बताएगा कि क्या terms and condition होगा इस form को fill करने के लिए जो भी term and condition होगा वो मैं इसमें आपको बताना जो term and nature of engagement दिया है first दिया है legal assistant law color कम research assistant shall be engaged purely on contractual basis on the term of assignment shall normally be from 15th June till 15th map of the next year means कि यह साल भर के लिए contractual basis पे आपको मद्यपर्देश high court में आपको रखा जाएगा इसमें essential qualifications के बारे में दिया है essential qualification वही होता है जो LLB complete कर चुका है जिसका LLB 5 year complete हो या LLB 3 year complete हो किसी recognized university से वही वेक्ति इस form को वर सकता है कोई दूसरा इस form को नहीं भर सकता है वही वही भरेगा जिसका LLB complete हो कब तक complete होना चाहिए जिस दिन आपका interview होने वाला है interview से पहले आपका LLB complete हो वही वेक्ति इस form को फिल कर सकता है अगर जिसका LLB चल रहा है वह इस form को नहीं फिल कर सकता है यह लिमेट दिया है और नेनालेटी की बात किया जाता है नेसनालिटी की बात हम करते हैं तो ही मस्ट वी सिटीजन ऑफ इंडिया वह वह वहाँ कर सकता है अगर अगर आप 35 साल से उपर हो तो आपको क्या किया जाएगा अगर आप किसी क्रिमिनल केस में फसे हो या किसी एड़ोकेट के साथ आप पहले से इंगेज हो तो आपको वहाँ पर डिस्कॉलिफाई किया जा सकता है तो आप इन सभी एडवर्टाइजमेंट को मद्य परदेश काम करना duties and responsibilities के बारे में बताया गया पॉइंट डंबर सेवन में फिर जो इंपॉटेंट चीज है वो मैं आपको बताना चाहता हूं इसमें एक admit card आएगा जिसको हम लोग हॉल टिकट करते हैं जब आप फॉर्म को फिल कर देंगे तो आपका हॉल टिकट आएगा वही हॉल आपको दिखा के आपका interview लिया जाएगा मध्यपर्दिस हाइक कोट के द्वारा उसके बाद से जो selection का process बताएगा कि किस प्रकार से selection करेंगे मतलब कि 100 नंबर का यह जो आपका interview होगा वह 100 नंबर का interview होगा इसमें कम से कम आपको 50% इसमें मिंस की सो में से 50 नंबर आपको लाना अनिवार रहे तभी आप selection के आपका selection किया जाएगा अन्यथा आपका selection नहीं किया जाएगा तो इससे आपको एक और भी guideline पता चलता है कि किस तरह से हाई court में interview लिया जाता है अगर आप PCSJ की in future तैयारी करते हैं तो आप एक अगर mock interview ही समझ कर आगर आप दे देते हैं तो आपके लिए बड़ा ही relevant होगा देखिए यहां पर जो important चीज़ है वो मैं आपको बताना चाहता हूं थर्टीन नमबर कॉलम आप पढ़िए consolidated remuneration a fixed consolidated remuneration of 20,000 पर मन्त विदाउट एनी डियर्नेस और अधर अलावेंसेज प्रिकोज़ाइट है सैल भी पेड़ लीगल असिस्टेंट ला कलर कर रिसर्च असिस्टेंट आपको 20 हजार रुपया यहां पर पेड़ किया जाएगा जो important था वो मैंने आपको बता दिया और एक बार और आपको मैं date बताना चाहता हूं जो की advertisement का date है जो last date है वो आपका 2322 है कोई भी interested candidate हो जो law graduate हो वही इस form को fill करेगा और इस form को fill कर लीजिए उसके बाद से जैसे ही इसका कोई next notification आता है जैसे कि इसका interview का तो मैं आपको interview व आने वाला है जो भी interested candidate हो प्लीज इस form को जरूर भरें thank you